इस वक्त की बड़ी खबर का रुख करेंगे। कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर है। पिछले दो दिन से लगातार दिल्ली में कमेटी की जो बैठक है वो लगातार जारी है। कल रात एक बजे तक स्क्रीनिंग कमेटी की दिल्ली में बैठक चली है। गौरव गोगोई और दोनों सदस्यों ने टिकटों पर मंथन किया है। कमजोर सीटों और दूसरी लिस्ट को लेकर मंथन हो रहा है और अब पहली सूची में करीब सत्तर नाम हो सकते हैं, ऐसी बात सामने आ रही है। उम्मीदवारों के नाम नामों को लेकर ये जानकारी है कि पहली सूची में अब ए और डी कैटेगरी सीटों के उम्मीदवार घोषित होंगे। तो स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक कांग्रेस पार्टी की बीते दो दिनों से लगातार हो रही है। दिल्ली में कल एक बजे तक गौरव गोगोई की अध्यक्षता में ये बैठक चली है। गौरव गोगोई और स्क्रीनिंग कमेटी के अन्य सदस्यों ने टिकटों पर मंथन किया है। कमजोर सीटों और दूसरी लिस्ट को लेकर मंथन बहुत ज्यादा हो रहा है। अब पहली सूची में हो सकते हैं करीब सत्तर उम्मीदवारों के नाम, ऐसी बात सामने आ रही है। पहली सूची में अब ए और डी कैटेगरी सीटों के उम्मीदवार घोषित होंगे। तो ए कैटेगरी उम्मीदवार जाहिर तौर पर तमाम दिग्गज नेता जिनकी सीट काफी सेफ मानी जाती है, तो ऐसे में तमाम सेफ सीटों को ए कैटेगरी में रखा गया है। तो सबसे पहले जो सूची जारी होगी उसमें ए कैटेगरी और डी कैटेगरी सीटों के उम्मीदवार घोषित होंगे। डी कैटेगरी संभवतः वो कैटेगरी हो सकती है जहां पर कांग्रेस सबसे ज्यादा कमजोर है और जहां पर कांग्रेस को सबसे ज्यादा जोर आजमाइश करनी पड़ रही है। ऐसी कई सीटें हैं जहां पर कई सालों से कांग्रेस का खाता नहीं खुला है। तो अब उन सीटों को जो बीजेपी की सेफ सीटें मानी जाती हैं, वहां पर उन सीटों पर क्या एक्सपेरिमेंट किया जाए, कौन से उम्मीदवारों को उतारा जाए, इसे लेकर जोर आजमाइश सबसे ज्यादा कांग्रेस पार्टी कर रही है। जो विनिंग कैंडिडेट्स हैं, संभवतः ये माना जा रहा है कि जो विनिंग कैंडिडेट्स हैं उन्हें उनकी परफॉर्मेंस के आधार पर टिकट रिपीट भी किया जा सकता है। अपना एक सर्वे पार्टी ने लगातार बीते छह महीनों में कभी पर्यवेक्षकों के द्वारा, कभी किसी अन्य दल के द्वारा करवाया है। तो ये सर्वे के आधार पर विनेबिलिटी देखी जा रही है। इस समय सबसे बड़ा फोकस चाहे कांग्रेस हो बीजेपी हो, ये विनेबिलिटी फैक्टर माना जा रहा है टिकट का, यानी कोई सिफारिश नहीं चल रही है। हालांकि जो लोग लॉबिंग करने वाले हैं या जो लोग टिकट चाह रहे हैं वो लगातार तमाम नेताओं के आवास पर जा रहे हैं, उनके कार्यालयों में जा रहे हैं, टिकट मांग रहे हैं, लेकिन असल में जो डिसीजन है वो दिल्ली से लिया जाएगा। अभी फिलहाल स्क्रीनिंग कमेटी की जो बैठक है वो लगातार बीते दो दिनों से लगातार हो रही है। राजस्थान की तमाम उन सीटों को लेकर जोर आजमाइश चल रही है जहां पर टिकट बदलने का कांग्रेस पार्टी सोच रही है या फिर जो कमजोर सीटें हैं वहां पर क्या एक्सपेरिमेंट किया जाए। तो कल भी ये बैठक रात को एक बजे तक गौरव गोगोई की अध्यक्षता में हुई है। दिल्ली में स्क्रीनिंग कमेटी बीते दो दिनों से लगातार बैठकें कर रही है। कमजोर सीटों को लेकर ज्यादा मंथन किया जा रहा है।
तो अब कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी एक सूची जारी करेगी और ये जो लिस्ट है वो आगे सी ई सी को फॉरवर्ड होगी। अभी फिलहाल कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी मंथन कर रही है। हमारे सहयोगी दिनेश डांगी जुड़ गए हैं। दिनेश, अब माना जाए कांग्रेस पार्टी की जो टिकटों की सूची है वो जारी होने से पहले जो फाइनल प्रोसेस है उस प्रोसेस में है ये सूची?
नंदिनी देखिए, पहली सूची जारी करने के पीछे थोड़ा सा बदलाव यहाँ पर किया गया क्योंकि आचार संहिता लग चुकी है और बी जे पी अपने इकतालीस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी कर चुकी है। तो अब कांग्रेस ने बदलाव किया है। पहले यह तैयारी की कि पचास जो मजबूत और स्थापित नेता है उनकी एक सूची को जारी कर दिया जाएगा, जो ऑलरेडी एक्सेल शीट में उनके नाम दर्ज है और बनी हुई तैयार है। लेकिन अब बी जे पी एक और दूसरी सूची पंद्रह अक्टूबर के आसपास जारी कर सकती है। तो अब कांग्रेस ने तय किया है कि पहली सूची थोड़ी लंबी जारी की जाए, यानी करीब सत्तर से अस्सी उम्मीदवारों की पहली सूची अब जारी हो सकती है और अठारह अक्टूबर को अगर सी ई सी होती है तो उसी रात ये सूची जारी कर दी जाएगी। अब ए कैटेगरी के साथ जो डी कैटेगरी है, जहां पर लगातार दो तीन चार बार अब हारी है या वहां पर जीत के लिए तरस चुकी है परिसीमन के बाद, तो उन सीटों के उम्मीदवार भी इन ए कैटेगरी की सीटों के साथ घोषित किए जाएंगे। यह बदलाव किया गया है। और कल भी गौरव गोगोई की चेयरमैनशिप में देर रात जो पंद्रह जी आर डी वॉर room है नंदिनी, वहां पर बैठक चली। लगातार दो दिन से स्क्रीनिंग कमेटी जो सर्वे रिपोर्ट है उसके आधार पर अपने काम में जुटी हुई है। वहीं जो सर्वे का काम देख रहे हैं मिस्टर सुनील कानूगोलू, उनकी भी कल केसी वेणुगोपाल से लंबी मंत्रणा हुई और सचिन पायलट भी कल केसी वेणुगोपाल से मिले। अब चौदह अक्टूबर को स्क्रीनिंग कमेटी की फुल बैठक होगी, जिसमें सी एम ashok gehlot, अध्यक्ष डोटासरा, प्रभारी रंधावा सहित स्क्रीनिंग कमेटी के दोनों सदस्य सी पी जोशी, सचिन पायलट और दो जो सदस्य नॉमिनेट किए वो भी मौजूद किए। और उसके बाद अठारह अक्टूबर को सी ई सी की बैठक होगी। तो स्क्रीनिंग कमेटी है ना अपना काम लगातार जो उसको तीन तीन नामों का पैनल बनाना है वो अब कवायद कर रही है। दूसरी सूची और कमजोर जो सीटें हैं वहां के उम्मीदवार किस तरह सेलेक्ट किए जाए, इसको लेकर कई प्रयोग किए जा सकते हैं। तो उस माथापच्ची में लगी हुई है और बताया जा रहा है कल देर रात एक बजे तक की स्क्रीनिंग कमेटी की दिल्ली में बैठक हुई। नंदिनी
जी बिल्कुल दिनेश, ए कैटेगरी और डी कैटेगरी की सीटों को लेकर कैंडिडेट्स की घोषणा सबसे पहले हो सकती है, ऐसा आप बता रहे हैं। तो जरा ए कैटेगरी और डी कैटेगरी को भी समझ लेते हैं। ए कैटेगरी वो सीटें हुई जो कांग्रेस की विनिंग सीटें हैं, यानी कांग्रेस जहां पर लगातार मजबूत है और कद्दावर नेता जहां से लड़ते हैं। डी कैटेगरी वो ही जहां से कांग्रेस का कई सालों से खाता नहीं खुला है।
जी बिल्कुल, ए कैटेगरी वही हुई जहां सी एम ashok gehlot, सचिन पायलट, हरीश चौधरी या जो मंत्री है अध्यक्ष रोहतास है वो चुनाव लड़ेंगे, या फिर लगातार तीन बार से या दो बार से चार बार से कांग्रेस जीती आ रही है, वो पार्टी ने उसको ए कैटेगरी में माना है। और डी कैटेगरी की वो सूची है जहां पर लगातार दो बार, तीन बार, चार बार या उससे ज्यादा बार इलेक्शन हारते आ रहे हैं, या वहां पर कह सकते हैं कि जीत के लिए कांग्रेस तरस चुकी है, ताकि उनको ये रणनीति में बदलाव लिया है, क्योंकि उनको अगर उनके साथ घोषित करेंगे तो उनको समय और वक्त इतना मिल जाएगा कि वो ग्राउंड पर जाकर अपनी जड़ें जमा चुके एक एक मतदाताओं से संपर्क कर सके। संभवतः इसी रणनीति के और लिस्ट बड़ी इसलिए निकाली जा रही है क्योंकि कांग्रेस पार्टी चाहती है कि बी जे पी ने अगर इकतालीस उम्मीदवारों की लिस्ट निकाली है तो हम उनसे डबल अस्सी उम्मीदवारों की सूची जारी एक साथ कर दी है। ये एक मतदाताओं में एक परसेप्शन का माहौल बनाने की रणनीति के तहत इस तरह के कुछ बदलाव किए हैं पहली सूची जारी करने के पीछे।
चलिए, शुक्रिया दिनेश आपका तमाम जानकारियों के लिए। तो कांग्रेस की जब पहली सूची जारी होगी, ऐसा माना जा रहा है कि अठारह अक्टूबर के बाद कांग्रेस की पहली सूची जारी हो सकती है, तो उसमें तकरीबन सत्तर से अस्सी नाम होंगे, यानी दो कैटेगरी की सीटों के जो कैंडिडेट्स हैं वो इस लिस्ट में जारी हो सकते हैं। और अभी फिलहाल जो मंथन है वो दिल्ली में लगातार हो रहा है। स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक बीते दो दिनों से लगातार हो रही है। गौरव गोगोई की अध्यक्षता में कल भी रात एक बजे तक स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई है और राजस्थान में कांग्रेस के कैंडिडेट्स को लेकर मंथन लगातार जारी है। और अब बात करेंगे कांग्रेस केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक आज होनी है। मिजोरम और छत्तीसगढ़ को लेकर कांग्रेस चुनाव समिति की बैठक होगी आज। छत्तीसगढ़ की नब्बे सीटों पर सी ई सी की बैठक का जो होने वाली है उसमें चर्चा होना संभव माना जा रहा है। कांग्रेस पार्टी का ये एक रूल है कि टिकटों की सूची जारी होने से पहले जो फाइनल मोहर है वो कांग्रेस की चुनाव समिति बैठक कर लगाती है। तो अब ये माना जा रहा है कि आज छत्तीसगढ़ और मिजोरम को लेकर ये बैठक होगी और जल्द ही राजस्थान को लेकर भी सी ई सी की बैठक हो जाएगी।